हेलो नमश्कार स्टुडेंट वेलकम टू इनोवेशन स्टडी चैनल आज अपन दूसरी क्लास लेके आए हैं सेकंड नमबर मोडल पर अपन कर रहे थे संजीव का और उसकी पहले क्लास अपन ने लगा ली है 30 नमबरों का काम उसमें कर लिया था अब अपन 4 नमबर क्यूसन स स्टार्ट करेंगे तो सुरू करने से पहले आप सभी को बता देना चाहूंगा अगर आप दस्वी क्लास से रिलेटिव जितनी भी वीडियो पाना चाते हम जितनी भी अपलोड करेंगे उसके लिए आप चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा जो रेड बटन है उसको दबाई पास में लेगी बैल आइकन को दबा ले ताकि आपको जितनी वीडियो हम डाले उसका नोटिफिकेशन आपके पास आए और आप जल्दी से उसका लाव उठा सकें तो उसक्लासों को सेर कर दीजीगा लाइक कर दीजीगा चैनल को सस्क्राइब जूरूर कर ले रेड बटन क को दबाके ताकि सारी वीडियो आपके पास में पहुंच जाए अब देखिएगा चोथा क्यूशन है आज की क्लास का पहला क्यूशन है कि 135 और 225 का HCP Euclid विवाजन अलगरिफम का परियोग करके ग्याद कीजिए अब पहला ही क्यूशन है आज की क्लास का वैसे 4 नंबर क क्यूशन है और पहले ही चैप्टर में इसे दे दिया और पहला ही क्यूशन उठा लिया अब इसमें से युकलिड विवाजन क्या होता है इसका फॉर्मूला होता है A is equal to B Q plus में R A is equal to B Q plus में R अब आप ये तो जानते होंगे कि ये नंबर इसके बीच में क्या होता है इसके बीच में यहां पर जो आप भज्जे लिखेंगे बाजक यहां पर भज्जक यहां पर बागफल यहां पर आएगा बागफल नीचे आएगा सेसफल और यह आएगा भज्जे यह आएगा भज्जे इसको तो लिखते हैं R से इसको लिखेंगे Q से अब इसमें से आप लिखे इसको लिखोगे A से इसको लिखोगे B से तो आपके पास में जो formula बनता है ये बनता A is equal to BQ plus में R A is equal to BQ plus में R अब बड़े नंबर में छोटे नंबर का क्या करना होता है भाग देना होता है अब यहां से देखेगा समझिएगा यहां 135 छोटा है 225 से यानि 135 छोटा है 225 की तरब मुह खुला है तो 225 बड़ा है 135 की तरब मुह बन दे तो 135 से छोटा है नुकिला भाग छोटे को denote करेगा और खुला भाग बड़े नंबर को denote करेगा अब बड़े नंबर में छोटे नंबर का भाग देना है अब यहां से बड़े नंबर में छोटे नंबर का भाग देना है तो किस परकार से आप भाग दे पाओगे यहां पर 225 में 135 का भाग भाग जाएगा एक बार भाग जाएगा एक बार तो लिखोगे 135 सेसपल कितना बचेगा 0 सेसपल कितना बचेगा 0 12 में से कितने हो गए 3 तो 9 बचेगे अब 90 में 90 का भाग किसमें लगाओ उपर वाला उठाओ 135 तो 90 कम 90 कितना बचेगा 5 13 में से 9 जाएगे तो 4 45 अब यहां पर 90 में लगाएगे इस 90 में भाग लगाए 45 दूनी 90 45 दूनी 90 सेसपल कितना बचेगा 0 सेसपल कितना बचेगा 0 जब सेसपल 0 आ जाता है तब हमारे पास में यह नंबर जिससे अपन भाग दे रहे है यानि B ही हमारा अब यहां से लिखेंगे पहली कंडिशन युकलिट विवाजन अलगोरिथम क्या होता है A is equal to BQ A यहां पे क्या है A यहां पे क्या है 225 225 B का मान कितना है 100 sorry B का मान जो आप भाग इससे भाग दे रहे है 135 से 135 क्यू का मान कितना है एक plus में क्या है 6090 दूसरी condition में लिखोगे इसकी जो दूसरी condition होगी वो होगी अब यहां पे एक आमान कितना है 135 इसका जिसका किस्शे भाग दे रहे हो 90 से भाग कितनी ऐा रह गया सेसपल कितना बचा 45 सेसपल कितना बचा 45 तीसरी कंडिशन लिग दीजेगा यह होजेगा 90 यह कितना होगा 90 और यह होजेगा 45 का भाग दे रहें बाग दो बार गया प्लस में रिमेंडर 0 रिमेंडर 0 अते जहां पर रिमेंडर 0 आ जाता है तो जो B का मान होता है वही हमारा HCF महतम समावरते होगा अते 125 और 225 का HCF HCF is equal to 45 होगा यह आपका इसका right answer होजेगा समझे इसको अब करते हैं दिवी घात बहुपद के सुन्यक ग्यात कीजिए अब इस दिवी घात बहुपद के आपको सुन्यक लेके आने है तो इस दिवी घात बहुपद के सुन्यक कैसे निकालोगे सबसे पहले जो दिवी घात बहुपद दिया गया उसको 0 के बराबर रखते हैं सबसे पहले starting point यहां से 6x की square माइनस में 3 अब देखो इसमें करने के लिए सटूडेंट आपको कन्फूज करने के लिए इसने 3 ले दिया कि सटूडेंट जल्दी में क्या करेगा बाहर वालों का multiply और बीच वाले का क्या करेगा जोड़ना और घठाना अब कन्फूज होगे कि बाहर बीच में तो x आता x नहीं दिया अब आपको इसको change कर लेना है थोड़ा change कर लिजेगा तो यहां से 6x की square पहले maximum power अब इसके बाद में इसकी minimum power 7x अब इससे चोटा number जो constant है जो constant है उसको लिग दिया अब बाहर वालों का multiply माइनस के 6 तीए 18x की square आना चाहिए और जोडने और गटाने पे माइनस के 7x आना चाहिए एसे 2 number में 9x प्लस के 2x माइनस के 3 is equal to 0 अब यहां से देखेगा 9 में से 2 जाएंगे तो 7 वो भी माइनस के 9 दूनी 18 x की square और माइनस का माइनस का भी आएगा already अब first 2 में से क्या common आ रहा है उठा ले common मैंने उठा लिया 3x तो यहां पर बचेगा 2x माइनस के 3 प्लस के एक उठा लिया common अब जितना इस कोष्टक में आएगा उतना ही मान उस कोष्टक में अगर अलग आ रहा है तो गलत कर रहे हैं तो यहां पर 2x माइनस में 3 is equal to 0 अब यह आएगा 2x माइनस में 3 और यह आएगा 3x प्लस में 1 is equal to 0 यहां से x का मान निकालें माइनस का है प्लस का बनेगा 2 गुणा में है भाग में चिला जाएगा तो X का मान आएगा 3 बटा 2 और यहां से X का मान निकालेंगे तो minus का 1 बटा 3 यह तो minus का हो जाएगा और यह गुणा में है तो यह भाग में चला जाएगा X का मान कितना होगा? minus के 1 बटा 3 हो जाएगा तो इस परकार से इसका solution आजएगा सुन्यक कितने होगे? सुन्यक जितनी maximum power उतने ही इसके क्या आएगे? सुन्यक आएगे तो 3 बटा 2 और minus का 1 बटा 3 इसके 2 सुन्यक आगे निमन रेखिक समीक्र यूगम को विलोपन वीदी से हैल किजिए question दे दिया लेकिन आपको समीक्र नहीं दी गई तो यहां से guys अपन समीक्र लिख लेते हैं 3x plus में 4 कितना है? 3x plus में 4y is equal to 10 is equal to 10 और दूसरी equation आपको दी गई है 2x 2x plus sorry minus में 2y minus में 2y is equal to 2 यह दो equation दी गई अब विलोपन आप जानते हैं विलोप करना गायब गर देना किसी एक को गायब करे और किसी एक की values निकाले यह आपके पास में 1 number equation यह आपके पास में 2 number equation अब मैं देखुआ इसका गुणाक 3 है यहां पर इसका गुणाक 2 है लेकिन इसका गुणाक 4 है इसका गुणाक 2 है अब इसको दुगना करते हैं इसको y के गुणाक को दुगना करते हैं तो 4 हो जाएगा एक को ही गुणा करना पड़ेगा अगर हमें इसका गुणाक x का करना पड़े न इक्वल तो इसको 2 से गुणा करना पड़ेगा, इसको 3 से, यहनि इसका हमें LCM देखना पड़ेगा, कितना आएगा, 6, तो हमें 6 बनाने के लिए, इसको तो 2 से, इसको 3 से गुणा करना पड़ेगा, इतना बड़ा काम करेंगे नहीं, only 4, समीकरन नमबर 2 को, लिखेंगे समीकरन, समीकरन 2 को 2 से, समीकरन नमबर 2 को 2 से गुणा करने पर, आगे देखी, क्या बनेगा, यह आपके पास में बनेगा, 4X माइनस में, 4Y is equal to 2, 2, 4, दोनों तरफ होगा भी, इसको भी 2 से गुणा करोगे, तो यह equation आएगा, आपके पास में, 3 नमबर, equation आएगी, 3 नमबर, अब लिखेंगे, समीकरन 3 और 2 को, एक और 3 को जोड़ने पर, समीकरन, समीकरन 1 प्लस में, 3 से, समीकरन 1 प्लस में, 3 से, तो यह बनेगा, 4X माइनस में, 4Y is equal to 4, और यह बनेगा, 3X प्लस में, 4Y, is equal to 2, sorry, 10, जोड़ दो, जोड़ेंगे, तो यह कट जाएगा, 3, यह देख लिजएगा, 4 और 3, 7X is equal to 10 और 4, 14, तो यहां से, 7X की वेल्यू कितनी आगई, 14, X की वेल्यू, 14 बटे, 7, 14 में 7 का भागल का हो, 7 दूनी 14, तो X का माँन कितना आएगा, 2, X का माँन कितना आजएगा, इसमें 1 में रख दो, X का माँन, 3 दूनी 6, तो लिखोगे, यदि X का माँन, X का माँन, समीकरण 1 में रखने पर, समीकरण 1 में रखने पर, 1 में रखोगे तो 3 दूनी 6, यहां पे, 6 पलस में 4Y, ये बनेगा 6 प्लस में 4y is equal to 10 प्लस का है इस साइड में जाके माइनस का तो 4y is equal to 10 माइनस में 6 is equal to कितना आएगा 4 आएगा तो यहां से 4y is equal to 4 तो y का मान कितना आएगा 4 बटे 4 यानि 1 तो यहां से y का मान कितना आगया 1 यहां से y का मान आपके पास में आ गया 1 और x का मान आ गया 2 यह होता है विलोपन वीदी से हल करना एक होता है परतिस्तापन वीदी उसको किसी एक का मान निकाल के दूसरे में परतिस्तापन कर देते हैं वो होता है परतिस्तापन विलोप करना किसी एक को गाइब गर देना जैसा कि आपने यहाँ पे y को गाइब गर दिया पूरी equation x में बन गई x की value आ गई अब एक नमबर में रखो, दो नमबर में रखो या तीन नमबर में रखो किसी एक में रख दो तो यहाँ से आपके पास में y की value आजेगे तो चलिएगा guys, अब अपन करेंगे 7 नमबर क्यूसन, start अब देखेगा guys, 7 नमबर क्यूसन है गुणनखंड वीदी से द्वी घात समीकन के मूल गयाब किजिए गुणनखंड, अब इसके factor करने है गुणनखंड करने है आपको जो आपको द्वी घात समीकन दी गई है उसके factor किजिएगा कि यानि बाहर वालों का तो multiply करने पे 5 गुणा, root 2, root 2 का गुणा 2 होता है तो 5 दुणी 10 x की square बनना चाहिए जोडने और गठाने पे 7 x बनना चाहिए एसे 2 number लेके आईए तो एसे 2 number हो जाएंगे root 2 x की square प्लस मैंने लिखा 5 x प्लस में 2 x प्लस में 5 root 2 is equal to 0 5 दुणी 10, 5 और 2 7 तो ये बनेगा पहले 2 में से common लिया हमने x तो ये बन गया root 2 x root 2 root 2 यह ना तो root 2 x प्लस में 5 अब इस में से अब देखो root 2 गुणा root 2 ये क्या होता है? 2 होता है तो मैं इस 2 को इस root 2 गुणा root 2 के रूप में लिख सकता हूँ तो मैं अगर एक root 2 कॉमल ले लो तो यहाँ पे कितना बचेगा? root 2 बचेगा तो मैंने इस में से root 2 कॉमल ले लिया अब यहाँ पे कितना बचेगा? root 2 x साथ में है प्लस में 5 क्योंकि root 2 तो बाहर कॉमल ले लिया is equal to कितना बचेगा? 0 अब देखेगा गाईस इन दोनों में से कॉमल आ रहा है root 2 x प्लस में 5 जो कि ब्रेक्ट में दिखाई दे रहा है यहाँ पे x बच गया प्लस में यहाँ पे root 2 is equal to 0 एक बार तो root 2 x प्लस में 5 बराबर 0 एक बार आप लिखेगे x प्लस में root 2 x प्लस में root 2 is equal to 0 तो यह बनेगा x is equal to minus के 5 बटे root 2 x is equal to minus का प्लस का 5 है इस साइड में जाएगा minus का 5 root 2 गुणा में है यहाँ पे भाग में लग गया अब यह प्लस का है तो x is equal to minus root 2 तो अते इस दिखाद समीकरन के मूल क्या होंगे मूल is equal to minus के root 2 कोमा माइनस के 5 बटे root 2 होंगे यह होंगे ठीक समज़ गे यह इसके कितने आएगे दो मूल आ जाएगे निमल लिखित समानतर सरेडी में कितने पद है निमल लिखित समानतर सरेडी बोल सकते हैं या समांतर सरेणी बोल सकते हैं में कितने पद हैं अब आपको ये गिवन है हमें पहला पद दूसरा पद तीसरा पद और अन्तिम पद यानि अन्वा पद गिवन है यहां तक माइनस 27 तक जाएंगे तो हमें ये बताना है माइनस 47 तक जाएं तो कितने पद आ जाएंगे टोटल पद यानि N का मान हमें लेके आना है तो लिखोगे यहाँ A का मान 18 D क्या होता है A2 माइनस में A1 तो A2 का मान है 15 सही 1 बटा 2 माइनस में 18 15 सही बटा को बटा में बनाओ 15 दूनी 30 रे 31 यह होज़ेगा 31 बटा 2 माइनस में 18 बटा 1 लगा सकते हैं इसके नीचे LCM आएगा 2 तो यह बनेगा 31 माइनस 18 दूनी 36 तो यह बनेगा माइनस के माइनस के 5 माइनस के 5 बटे 2 माइनस के 36 है प्लस के 31 है माइनस के 5 बटे 2 और अनुवा पद A N N का माण तो पता है नहीं अनुवा पद माण लिया यह आपको दिखाई दे रहा है माइनस के 47 और हमें N का माण क्या करना है ग्यात करना है अब फोर्मूला आप जानते हैं A N का A N is equal to A plus N माइनस में 1 into D अनुवा पद का माण है माइनस के 47 A का माण है 18 पलस N का माण पता नहीं D का माण है माइनस के 5 बटे 2 अंदर गुणा करा दीजेगा यह आएगा माइनस के 47 is equal to 18 और इसके साथ में गुणा कराएंगे तो यह आएगा 5 N बटा 2 कितना आएगा 5 N के साथ में गुणा 5 N और माइनस है तो माइनस लग गया माइनस और माइनस पलस एक के साथ में करोगे तो 5 बटा 2 अब यहां से N का माण कितना आएगा देख लिजेगा इनका पलस कर दीजेगा तो माइनस के 47 is equal to 18 पलस 5 बटे 2 is equal to sorry is equal to नहीं माइनस के 18 दूनी 36 इसका एलसेम लेंगे तो इसका एलसेम आएगा 2 18 दूनी 36 36 पलस में 5 41 36 पलस में 5 41 बटे 2 और माइनस में 5 N बटे 2 5 N बटे 2 अब देखेगा यह आएगा माइनस के 5 N बटे 2 यह है माइनस के 47 is equal to माइनस के 47 और यह पलस का है इस साइड में जाएगा माइनस के बनेगे माइनस के 41 बटे 2 तो यह बन जाएगा माइनस के 5 N बटे 2 is equal to एलसेम कितना आगया 2 तो यह बनेगा माइनस के 47 गुना 2 साथ दूनी 14 चाथ दूनी 8 रेक 9 माइनस में 41 है गया चुराण में माइनस में 41 तो माइनस के दोनो नमबर एड हो जाएगे वैल्यू आएगे माइनस की पांच रेक चार रेक 5 और 9 और 4 13 135 बटा 2 अब इसको काड़ देंगे माइनस के 5 N बटे 2 और यह माइनस के 135 बटा 2 2 से 2 कर जाएगा क्योंकि बराबर है माइनस से माइनस कर जाएगा वैल्यू आएगी 5 N is equal to 135 N का माण आएगा 135 यह भाग में चला जाएगा 5 5 दूनी 10 5 दूनी 10 3 बचे का 35 5 साते 35 N का माण कितना आएगा N का माण आएगा हमारे पास में 27 तो यहां से इस समांतर स्रेडी में 18 से लेकि माइनस 47 तक 27 पद है N का माण आएगा हमारा 27 यहनी 27 वह पद माइनस के 47 है अब इसके बाद में 10 और 250 के बीच में 4 के कितने गुनज है अब सबसे पहले 10 आता है लेकिन क्या 10 चार से विवाजित हो जाएगा नहीं पूर्णते विवाजित नहीं है तो सबसे चोटा पूर्णते विवाजित होने वाला नमबर लिखे AP AP क्या बनेगी AP बना लीजीगा AP बनेगी आपके पास में 12 दूसरा नमबर है 16 12 दूसरा नमबर है 16 तीसरा नमबर है 20 चोथा नमबर है 24 इस परकार से continue चलता जाएगा अंतिम 250 में 4 का भाग नहीं जाता 249 में नहीं जाता 248 248 अब 4 की भाजिकता का नियम जानते हैं अंतिम 2 संख्याओं में 4 का भाग जाना चाहिए 48 में 12 चो के 48 होते 48 याणि 248 में 4 का भाग पूरा-पूरा जाएगा अब यहाँ पर लिखोगे A का मान कितना है N का मान ही ले के आना इसमें भी A का मान कितना है 12 D का मान कितना है A2 माइनस में A1 यानि 16 माइनस में 12 is equal to 4 D का मान कितना है 4 और AN N का मान कितना है 200 अन्तिम पद अनुवा पद क्या है 248 है फोर्मूला आप जानते है A N is equal to A plus N minus में 1 into D अन्तिम पद है 248 is equal to A का मान कितना है 12 प्लस N का मान कितना है पता नहीं ले के आना है D का मान पता है 4 अब यहां से लिखोगे 248 is equal to 12 plus 4 का अंदर गुणा 4 N minus में 4 4 N minus में 4 तो यह बनेगा minus के 4 है ना और plus के 12 है तो plus के कितने बचेंगे plus के 12 है minus के 4 है plus के कितने बचेंगे 8 और plus के 8 इस साइड में आएंगे तो 248 minus में 8 is equal to 4 N तो यहां से 4 N का values आएगा 248 में से 8 जाएगे तो 240 240 240 पे N का मान कितना आएगा 240 में 4 का बाग लगा दो कितना आएगा 60 6 के 24 होते हैं 60 आएगा N का मान आएगा 60 यानि इसमें 4 के गुनज कितने होंगे 4 लिखोगे अतै 10 और 250 के बीच में 4 के गुनज इस प्रकार से लिख सकते हो होंगे 4 के गुनज कितने होंगे 60 होंगे तो देखिएगा 9 नमबर क्यूशन तक कंप्लिट हो चुका है अब चलते हैं Next क्यूशन पे तो देखिएगा अब देखिएगा गाईज इसका दस्वां क्यूशन है कि 7.6 सेंटिमेटर लंबा एक रेखाखंड गेंचिए इसे 5 अनुपात 8 के अनुपात में विवाजित किजी दोनों भागों को मापिए दोनों भागों को स्केल से मापना है लेकिन पहले एक 7.6 सेंटिमेटर लंबा रेखाखंड गेंचिना है उसको 5.98 में विवाजित करना है अब आपको इसमें रचना करनी है रचना मैं आपको बता दूँ कैसे करनी है जैसे जैसे आप डाइग्राम बनाते जाएंगे साइड में आप रचना करते जाएंगे अगर कई सर्ट डाइग्राम तो बना लेते हैं लेकिन रचना करनी नहीं तो रचना जैसे जैसे आपने एक रेखाखंड खींचा उसके बाद में तुरुंत नीचे जो आप डाइग्राम बना रहे हैं उसके नीचे एक दो लाइन छोड़के रचना का नाम लिखो और रचना कर दो कि सबसे पहले हमने एक 7.6 cm लंबा रेखाखंड खींचा जैसा कि अ पहले एक 7.6 cm लंबा रेखाखंड खींचना है तो हमने एक 7.6 cm लंबा रेखाखंड खींच दिया इसके बाद में 5 अनुपात 8 यानि 5 अनुपात 8 में व्याजित करना है अनुपातों का योग कितना है तो देखेगा अब बिंदू A से या बिंदू B से कोई दिकर नहीं आप A से बना सकते हैं या B से बना सकते हैं नीचे बना सकते हैं या उपर बना सकते हैं मैंने यहां पर बिंदू A से नियून कौन बनाती हुई एक रेखा AC खिंच दी क्या रेखा खिंच दी? AC कोई रेखा यहां पर C बिंदू दे दिया एक रेखा आमने AC खिंच दी जो की नियून कौन और noon cone क्या होता है जो 90 degree से चोटा cone होता है वो होता है अब कोई एंगल पे खींच सकते हो आप यहाँ पे 90 बनता है यहाँ ऐसे मत खींचना यहाँ पे 90 है तो इससे पहले पहले यहाँ खींच सकते हो यहाँ खींच सकते हो यहाँ खींच सकते हो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन ठीचनी है न्यून कौन बनाती हुई अब इसके बाद में अनुपातिक भागों का यो कितना हो गया तेरा अब आपकी मर्जी रहेगी परकार में पैंसिल को डाल के अच्छे से अब परकार को यहां ए बिंदू पर रखे आपकी मर्जी रहेगी लगबग एक सेंटीमेटर के ह परकार को ओपन करके ऐसे समान भागों में और इसके कितने भाग करने हैं तेरा भाग करने कितने भाग करने हैं तेरा भाग करने जिस परकार से आपने परकार को यहां पर रखा है परकार को तो बिंदू ए पर रखना है और पैंसिल इस आगे की तरफ होनी चाहिए एक दो तीन, चार, पांट, छे, साथ, आट, नो, देस, इस परकार से ग्यारा, अब आगे नहीं जाता है, कोई बात नहीं, ग्यारा, और यह होता है, बारा, और यहां पे लग जाएगा तेरा, इसको आगे बढ़ा देना, आपके पास में तो कोपी होगी, वहां पे जगह काफी होग तो कोई दिक्कत है नहीं, इसको आगे बढ़ा दीजीगा इस परकार से, तो यहां पे लग जाएगा तेरा, यह चाप हो जाएगे इस परकार से, छोटा-छोटा लगाना है चाप, कि बड़ा-बड़ा चाप लगाने लग जो, बड़ा चाप नहीं लगाना है इस परकार से छोटा-छोटा चाप लगाना है यह होज़ेगा आपके पास में A1 यह होज़ेगा A2 यह होज़ेगा A3 यह होज़ेगा A4 यह A5 A6 A7 A8 A9 A10 A11 A12 और यह होज़ेगा A13 A13 यानि A13 है यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है अब थोड़ा असा अलग लिखे देता हूँ इसको इसको थोड़ा पहले कर देते हैं 5 अनुपात आठ को 5 अनुपात आठ अनुपात अब यहाँ पर आपको दिखाई दे जेगा अच्छे से तो यहाँ पर आएगा A13 अब इस लास्ट वाले भाग को B से मिलाना है अब देखो आपने रचना की कि सबसे पहले हमने A B रेक रेखा खंड 7.6 सेंटिमेटर लंबा खिंचा अब इसके बाद में हमने बिंदू A से नियून कोन बनाती हुई A C रेखा खिंची अब परकार की साहता से समान लंबाई के चाप लगा के हमने A1, A2, A3 इस परकार से A 13 तक चाप लगाए जो कि लंबाई में क्या है समान है अब A 13 को A 13 को B से मिला दो इस से तो यहां से इस परकार से मिला देना इसको मिला दिया मिलाने के बाद आप क्या करेंगे कि अब परकार को जितना चाप लगा है वो कोई जुरूरी नहीं कि उतना ही रखे कम ज़्यादा कर सकते हैं अब परकार को अपनी मर्दी से A13 पे रखे यानि A13 पे रखे एक चाप लगा दीजीगा मैंने यहाँ पर रखे एक चाप लगाया है जैसे कि दोनों को काट रहा है यहाँ पर मैंने परकार को तो रखा है यहाँ पर और पैंसिल है वो क्या कर रही है इन दोनों लाइनों को काट रही है तो यहाँ पर तो आपको रखना है परकार और इस परकार से क्या काटेगी पैंसिल इनको काटेगी अब परकार को हिलाना नहीं है उतना ही खुला रखना है जितना आपने A13 पे रखके चाप लगा है अब उतना ही खुला रखके जितना आपने ये खुला रखा न उतना ही खुला रखके आप क्या करोगे इस पे चाप लगाओ A5 पे क्यों लगाओगे क्यों कि हमें क्या करना ह पांच अनुपात आठ में, अब पांच से उपर कितने भाग बच गे, आठ भाग बच गे, आठ को छोड़ के, अब आपने इस परकार से एक चाप लगा दिया, किस पे रखे, A5 पे तो परकार को रखोगे, और पैंसिल है, वो क्या होगी, यहाँ पे चाप लगाएगी, अब आप परकार की साहिता से इस चाप को नापो, यहाँ पर ऐसे आपको क्या करना है, पैंसिल और परकार जो नुकिला भाग है दोनों का, यहाँ से नाप सकते हो, जितना यह भाग आता है, उतना ही भाग क्या आएगा, यह आएगा, मानो यह यहाँ पर काट गया, मानो यह यह जहां पे इसको काट रहा है जहां से यह काट रहा है उसको अपन क्या करेंगे इसको A5 से मिलाएंगे जहां पे यह दोनों बहां काट रहें जहां पे यह दोनों चाप काट रहें उनको क्या है A5 से आगे बढ़ाते हैं और मिलाते हैं A B पे आते हैं A B पे मानों D विंदू आ यहां पे यह आपकी रेखा क्या थी C थी यहां पे C माल लिया AD पे आगया अब AD पे आएगा ना तो यह दो DA5 और BA13 जो होगी वो क्या होगी एक दूसरे के समानतर होगी जैसा कि मेरे वाला डायग्राम में भी आपको समानतर लग रही है तो मानो आपके पास तो pencil होगी scale होगा सब कुछ होगा आपके पास तो वहाँ पे तो कोई दिक्कत आने वाली है नहीं आप असानी से कर सकते हैं रचना कर दी आपने रचना जो जैसे जैसे आप कर रहे हैं जो डायग्राम बना रहे हैं वो आपको हिंदी में लिखना है वो इसकी क्या होगी रचना होगी अब इसकी बाद में इसका सप्रष्टिकर्ण करना होता है इसकी उत्पति करनी होती है अब देखो बाद में क्या वोला है, दोनों भागों को मापिए, अब scale की साहिता से, इस भाग को ना पोगे, और इस भाग को ना पोगे, तो आप देख पाओगे, कि लगबग ये आपके पास में आएगा, 2.something, यानि 2.9 आएगा, और ये आपके पास में आजेगा, 2.9, और इसके बाद में कितना भाग बची है, 4.7, तो ये भाग आपके पास में आएगा, 4.7 का आएगा, लगबग इतना ही आएगा, अगर इतना आता है, तो सही है, अन्यता आप गलत कर रहे हैं कहीं कहीं, तो अब, अब अपन करेंगे, इसका सपर स्टिकर, सपर स्टिकर में देखीगा, कौन से दो तिर्बूज लेंगे, तिर्बूज लेंगे, तिर्बूज A, B, C, वै, तिर्बूज A, D, अपन A, D, C नहीं लेंगे, A, B, C नहीं, A, B, A, 13, A, D, A, 5, ये दो तिर्बूज ले लिए अपने, एक तो बड़ा वाला तिर्बूज, एक छोटा वाला तिर्बूज, अब देखेगा, इसमें क्या आएगा, दोनों लाइने पैरलर हैं, आप लिखोगे, B, A, 13, पैरलर है, किसके, D, A, 5 के, यनी, B, 13, D, 5 के समानतर है, D, A, 5 के समानतर है, तो और यहां से लिखोगे, एंगल A, is equal to angle A, क्या है, उब्यनिस्ट है, उब्यनिस्ट है ना, ये दोनों में एंगल common है, ये दोनों में क्या है, जितने भी है, 60 का है, 45 का है, 80 का है, जितने भी डिग्री का है, क्या है, common है, दोनों में equal आ रहा है, तो लिखोगे, तिरबुज, तिरबुज A, B, A, 13, समरूप होगा, A, D, A, 5 के, ये दोनों तिरबुज क्या होगे, एक दूसरे के, समरूप होगे, समरूप का च idiots, जानते हो, ये समरूप का है, इसके नीचे दो लाइने आजेग, सरवांग्शम का होजेगा, ये समरूप है, तो समरूप है, तो समरूप दो तिरबुजों की संगत बुजाओं का अनुपाद क्या होता है, equal होता है, तो अपने लिख दिया, ये तिरबुज छोटे वाले तिर्भुज की ये लिखोगे इसके नीचे, अब मैंने A üzer x 10 तेरा तो आपने लिख दिया D A 5 और इसका रेशो देख लो A A 13 कितना है टोटल भाग आप जान सकते हैं कि आपके पास में ये है 8 और ये हिस्जेदारी बाढ़ लो एक से लेके 13 तक है तो तेरा भाग है कितना भाग है 10 और ये A A 5 तक कितना भाग है पांच भाग है कितना भाग है फांच भाग है तो यहां से देखेगा मैंने लिखा AB upon me AD is equal to 13 बटे 5 13 बटे 5 करेंगे दोनों में से 1 केक को गठा दे दोनों तरफ एक गठाने पर क्या बनेगा आप लिखोगे AB upon me AD minus 1 और 13 बटे 5 minus 1 इसका LCM कितना आएगा मैं यहां पर लिख रहा हूँ LCM आएगा AD, LCM आएगा AD, यह आएगा AB minus में AD और यह बन जाएगा 13 बटे 5 और 5 LCM ले लिए 13 minus में 5 यह इस साइड में चलाएगे अब देखो पूरा AB में से AD को गठा देगे तो क्या बनेगा DB यह बनेगा DB upon me AD, DB upon me AD, 13 में से 5 आएगे तो 8 बटे 5 तो यह देखेगा, रेशो हमें लेके आना है AD बटा AB, AD बटा DB is equal to 5 बटे 8 5 बटे 8 यह रेशो लेके आना था, यानि AD का रेशो है 5 और DB का रेशो है 8 तो 5 बटे 8 AD और DB का माना आ गया, समझगे, रचना कर दोगे अच्छे से अगर नहीं समझ में आए तो दुबारा देख लेना वीडियो की कौन सा चाप कहां से सरने लगा दिया जल्दवाजी से मत करना, आराम से ध्यान से समझ के, एक क्यूसन समझ में आ गया यह मानिए पूरा चेप्टर समझ में आ गया, अब इसके बाद में 11 नंबर की उसन आपको दिया गया 6 सेंटिमेटर तिरिजा का एक वर्त कहींचिए, वर्त के केंदर से 10 सेंटिमेटर दूरस्तित, एक बिंदू से वर्त पर सपरस रेखा युगम की रचना कीजिए और उनकी लंबाई मापिये, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, 6 सेंटिमेटर तिरिजा, 6 सेंटिमेटर परकार को खोलोगे और एक राउंड करोगे, तो इस परकार से आप राउंड करोगे, 6 सेंटिमेटर खोलना भी, मैं तो यहाँ पर बगेर परकार के कर रहा हूँ, वर्त का केंदर और रहेगा, 6 cm, 10 cm दूर, वर्त के केंदर से 10 cm दूर, 6 cm तो यह हो गया, और 4 cm और कर लिजिगा, सपोज करो यहां पर आगया मान, यह कितना आगया, सपोज करो यह बिंदू पी आगया, और यह आपके पास में 4 cm, ठीक, अब आप इस बिंदू से इस पर सपर स्रेका की रचना करने है, तो डाइरेक्ट तो आप ऐसे तो लाइन खींज नहीं सकते, तो क्या करोगे, सबसे पहले यह बना लिया, ओपी आपके पास में 10 cm है, अब परकार को, 10 cm से हाप कितना होता है, लगबग होता है 5 cm, 5 cm होता है 10 cm का हाप, और 5 cm से थोड़ा परकार को खोलोगे, यानि लगबग 6 cm परकार को खूला रखेंगे, यानि हमें क्या करना है, ओपी का सम्धी बाजन करना है, और कोई भी लाइन होते हैं, उसका सम्धी बाजन कैसे करते हैं, परकार को आदे से ज़्यादा खोलके, एक चाप उपर, एक चाप नीचे, दूस को रखाया यहां पर लगबग 6 या 7 cm मैंने open कर रखा, 7 cm कर रखाया कोई दिकत नहीं, लेकिन 5 से कम नहीं होना चाहिए, अब मैंने यहां से चाप लगा दिया, एक चाप मैंने लगा दिया, यहां से और यहां से, P पे रखके चाप लगा दिया, O पे रखके चाप लगा दिय दोनों चापों को इस परकार से आप मिला सकते हो जो कि आपका जो कटान बिंदू है जो कटान बिंदू है वो एक तम ऐसे ही काटेगा अब जहां पे ये काट रहा है जहां पे ये काट रहा है उसको सेंटर मानना है उसको सेंटर मानके परकार को ओत खुला करो या पी त खुला करो और एक इस परकार से एक डैस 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 वर्त की रचना करनी है एक डैस डैस वर्त की क्या करने है आपको एक रचना करने है डैस डैस वर्त की रचना करोगे जहां पर ये डैस डैस वर्त इस मैन सरकल को मैन वर्त को काट रहे है न उनको बिंदू P से मिला दीजिए उनको बिंदू P से आप मिला देंगे यह बिंदु मालिया Q और यह बिंदु मालिया अपने R यानि जहां पर यह काट रहा है तो यह आपकी सपरसरेखा की रचना होगी P से Q तक और P से R तक रचना होगी अब इसके हमें क्या करना है यूगम यानि जोड़ा दोनों तरफ खिंचती चलो बन गया लेकिन उसकी लंबाई मापने अब O को Q से मिलाएए और Q को R से मिलाएए जहां पर यह मिलेगी सपरसरेखा और तरिया हमेशा ही क्या बनाएगी 90 डिगरी का कौन बनाएगी अब आप जान गए हैं ये 6 cm है ये 6 cm है 6 पलस में 4 ये कितना है 10 cm है हम जानते हैं कि त्रिबुज यहां त्रिबुज पी क्यू ओ एक समकौन क्या है समकौन त्रिबुज समकौन त्रिबुज है इसलिए पाइथा पाइथा गोर्स पाइथा गोर्स पाइथा गोर्स परमे से क्या होता है भी, करण का स्केर is equal to आधार का स्केर पलस में, लंब का स्केर, करण का मान देख लो 90 डिग्री से के सामने वाली भूजा हमेसा करण होती है, यानी OP, क्या करोगे OP, OP का स्केर is equal to आधार क्या हो गया, आधार कुछ भी हमको नहीं मानन सकते, ओक्यू मान लिया O Q का ओक्यू का स्केयर प्लस में लं क्या है P Q और हमें लं का इमान ज्यात करना यानि सपर स्रेखा आपने P Q मान है तो इसका ही मान ज्यात करना है तो यहWhat Q आएगा पी का स्केयर अब जो OQ है ना ये plus का है इस side में भेज़ दो minus का होज़ेगा तो ये होज़ेगा आपके पास में O P O P का square minus में O Q का square तो ये बनेगा O P का मान आपने let कर लिया X जो भी है या जो भी है P Q है वो कह है X आपने let कर लिया जो कोई दिक्कत नहीं P Q का square is equal to O P का मान कितना है 10 का square minus में 6 का square 10 का square minus में 6 का square तो ये आएगा P Q का square is equal to 10 का square हो जाएगा 100 minus में 6 का square होगा 36 6 का square होगा 36 तो यहां से P Q का whole square is equal to 100 में से 36 जाएगा तो कितना आएगा 64 आएगा, 100 में से 36 आएगे, तो कितना आएगा, 64 आएगा, तो यहां से PQ का मान देख लो, PQ का मान आएगा, यहां से सुकेर हटा होगे, 64 पे रूट लगेगा, 64 पे रूट लगेगा, प्लस माइनस का 8 आएगा, माइनस का आपको लेना नहीं क्यों लंबाई कभी भी माइनस में नहीं होती तो guys PQ का मान आपका आजेगा 8 PQ का मान आएगा प्लस के 8 प्लस के 8 सेंटिमेटर ये आपकी सपरसरेखा की लंबाई आजेगी इसमें रचना भी करने यूगम की रचना कीजिए रचना कैसे करोगे सबसे पहले प्रकार को 6 सेंटिमेटर ओपन करके हमने एक चाप लगाया सोरी एक वर्त बनाया अब इसके बाद में एक बिंदू P वर्त के केंदर से 10 सेंटिमेटर की दूरी पे लिया अब इसके बाद में O P का हमने समधी भाजन किया O P का समधी भाजन करेंगे तो इसका जो सेंटर पॉइंट आए वो O D S कर देना O D S आया O D S पे हमने परकार को रखे O O D S एक तरीजा लेके एक वर्त खींचा जो की बिंदू P और O से गुजर रहा है बिंदू P से Q और R पे क्या डाल दी सपरस्रेखा खीज दी अब इसके बाद में ये सपरस्रेखा की रचना होगी अब जो प्रोसेस ये करनी है न यहाँ पे ये समकौन तिरबोजा है पाइथागोर स्पर में लगेगी करन सुकेर बराबर आधार सुकेर प्लस में लंब सुकेर इस प्रकार से ये प्रोसेस पूरी आपको अच्छे से करनी है आप इसका सक्रेन सोट ले सकते है कोई भी क्यूशन में आपको डायूट लेगे तो आप कोमेंट बोक्स में बेजिजग बता सकते है अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें रेड बटन को जरूर दबाएं ताकि हमारे चैनल पर आने वाले परतेग वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे हमारा भी मोटिफिशन बना रहे क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें लाइक करें आज की क्लास में इतना ही नेक्स्ट क्लास में मिलें कुछ ने के साथ जैहिन जैभारत